KK Pathak के ऊपर लगा बहुत बड़ा आरोप, खुद कर रहे प्रोटोकॉल का उल्लंघन और बीपीएससी टीआरई टू पूरी तरह शक के दायरे में जा सकती है टीआरई टू के तमाम विद्यालय अध्यापकों की नौकरी। KK पाठक के ऊपर लगा बहुत बड़ा आरोप, खुद कर रहे प्रोटोकॉल का उल्लंघन और बीपीएससी टीआरई टू पूरी तरह शक के दायरे में जा सकती है टीआरई टू के तमाम विद्यालय अध्यापकों की नौकरी। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, ये जग जाहिर है कि जिसने भी नियोजित शिक्षकों के ऊपर सवाल उठाए हैं उनकी खैर नहीं रही है। ये बात भी पूरी दुनिया जानती है कि जिसने भी नियोजित शिक्षकों के फर्जीवाड़े के ऊपर सवाल उठाए हैं, आखिर अंत में वही फर्जीवाड़े में फंस गए हैं। ये बात भी हर कोई जानता है कि जिसने भी नियोजित शिक्षकों के योग्यता पर सवाल उठाए हैं, आखिर अंतःगत्वा वे ही अयोग्य करार हो गए हैं। आज हम इन्हीं तमाम बिंदुओं के ऊपर बिल्कुल सटीक विश्लेषण और उदाहरण लेकर आपके बीच हाजिर हैं। इससे पहले कि इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल susatya vachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, बिहार के अपर मुख्य सचिव KK पाठक महोदय जहां हमेशा सुर्खियों में बने रहना चाहते हैं, उन पर बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। साथ ही बहुत बड़े आरोप से भी वे घिरते नजर आ रहे हैं। इसका मुख्य बिंदु है प्रोटोकॉल का उल्लंघन। साथियों, आप सभी जानते हैं कि जब कभी भी माननीय अपर मुख्य सचिव KK पाठक महोदय जहां कहीं भी शिरकत करते हैं, विशेष रूप से शिक्षकों के प्रशिक्षण से संबंधित ट्रेनिंग स्थल पर उनकी उपस्थिति होती है, उस वक्त जैसे राजा और महाराजाओं द्वारा द्वार से आगमन किया जाता है, उस वक्त तमाम प्रशिक्षु शिक्षकों द्वारा उनके ऊपर फूलों की बरसातें की जाती है, तो उधर शिक्षिकाओं द्वारा उनके पैरों पर गिरते हुए उनकी सलामी बजाई जाती है। अब इन्हीं तमाम बिंदुओं के ऊपर माननीय KK पाठक महोदय के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया है, जिसकी खबर पूरे मीडिया जगत में आग की तरह फैलती नजर आ रही है। साथियों, इसका प्रमुख वजह है सेवा संहिता प्रोटोकॉल। बिहार हो या भारत हो, सेवा संहिता प्रोटोकॉल ये कभी नहीं कहता कि कोई भी एक कर्मचारी अन्य ऊपर के कर्मचारी हो या समतुल्य कर्मचारी हो, उनके पैरों पर गिरकर उनकी सलामी बजाए। कर्मचारी सेवा संहिता ये कभी नहीं कहता कि वरीय पदाधिकारियों के ऊपर फूलों की बरसात किया जाए। कर्मचारी सेवा संहिता ये कदापि नहीं कहता कि कर्मियों द्वारा किसी भी वरीय पदाधिकारी की आरती उतारी जाए। इस तरह की वीडियो और खबर पहुंचते ही अब शिक्षा जगत में बहुत बड़ा बवाल मच गया है, जहां KK पाठक महोदय बिल्कुल तेज तर्रार और कानूनी रूप से काफ़ी सक्रिय नजर आते हैं, वहीं इन मामलों पर KK Pathak महोदय बिल्कुल विवादों में घिरते नजर आ रहे हैं। साथियों, कर्मचारी सेवा संहिता के अंतर्गत नमस्कार का प्रावधान है, गुड मॉर्निंग का प्रावधान है, प्रणाम का प्रावधान है, माला का प्रावधान है, परंतु फूलों की बरसात का कहीं से भी प्रावधान नहीं है। धूप और अगरबत्ती से आरती का कहीं से भी प्रावधान नहीं है। पैरों में गिरकर सलामी बजाने की कहीं से भी प्रावधान नहीं है। तो अब इन तमाम बिंदुओं पर माननीय KK Pathak महोदय पूरी तरह घिर गए हैं और ऐसे में जहां नियोजित शिक्षकों के ऊपर दिन प्रतिदिन एक से बढ़कर एक सवाल उठाए जा रहे थे, वहीं अब माननीय KK Pathak महोदय के ऊपर सवाल भी उठने शुरू हो गए हैं। वहीं साथियों, बिहार के नियोजित शिक्षकों के ऊपर KK Pathak महोदय ने ही दीवारें खड़ी कर दी थी और उन्होंने विशेष रूप से विद्यालय अध्यापकों में तमाम नियोजित शिक्षकों के प्रति ऐसे द्वेष की भावना भर दी थी, जिसके कारण हमेशा विद्यालय अध्यापकों की ओर से नियोजित शिक्षकों के ऊपर तंज कसे जा रहे थे और उन्हें दूसरे दृष्टिकोण से देखे जा रहे थे। लेकिन एक बार फिर से सटीक उदाहरण तमाम विद्यालय अध्यापकों के ऊपर आ गया है, जिन्होंने नियोजित शिक्षकों के फर्जीवाड़े के ऊपर सवाल उठाए थे। बहुत बड़ी खबर छन के आई है कि बीपीएससी टीआरई 2 के अंतर्गत बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा हुआ था, जिसके अंतर्गत टीआरई 3 के तरह ही प्रश्न पत्र लीक हुए थे और अभ्यर्थियों को एक कमरे में बंद कराकर क्वेश्चंस रटवाए गए थे और रटे गए क्वेश्चन के आधार पर ही फर्जी अभ्यर्थियों का चयन विद्यालय अध्यापकों के रूप में हो गया था। साथियों, इसका प्रमाण भी साफ-साफ नजर आता है और जिस वक्त टीआरई 2 की परीक्षाएं चल रही थी उस वक्त भी इस पर सवाल उठाए गए थे। एक तरफ जहां माननीय अतुल प्रसाद महोदय ने तमाम बाहरी छात्रों के लिए परीक्षा के शेड्यूल बदल दिए थे कि मौसम खराब रहने के कारण ट्रेन आने में विलंब हो चुकी है, इसलिए परीक्षा का टाइमिंग चेंज किया जाता है। साथियों, ये खबर अब आने लगी है कि वैसे ही अभ्यर्थियों के लिए ये नियम लगाए गए थे जिन्होंने फर्जीवाड़े में शामिल हुए थे। साथियों, दूसरा उदाहरण भी ये साबित करता है कि टीआरई 2 के अंतर्गत फर्जीवाड़ा काफी मात्रा में हुए थे। उसके अंतर्गत जब टीआरई 2 के रिजल्ट प्रकाशित किए गए थे तो गणित विषय के अंतर्गत जहां 120 प्रश्न पूछे गए थे और उसका कट ऑफ इतना ऊंचा चला गया था, जिसके अंतर्गत 120 में 105 नंबर अभ्यर्थियों ने प्राप्त की थी। साथियों, फर्जीवाड़ा को प्रमाणित ये भी उदाहरण करता है कि टीआरई 2 के अंतर्गत शामिल तमाम अभ्यर्थियों को भाषा के पेपर में सफल होने के उपरांत ही उनके अन्य पेपर्स का मूल्यांकन किया जाएगा, जिसके अंतर्गत वे तमाम अभ्यर्थी जो फर्जीवाड़ा में शामिल थे वे भाषा में ही फेल नजर आ रहे थे, जिसके कारण भाषा अर्हता को ही समाप्त कर दिया गया था। तो साथियों, ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जो फर्जीवाड़े को सही प्रमाणित करता है। और ऐसे ऐसे ढेर सारे उदाहरण हैं जो आज मीडिया में घूम रहे हैं और वायरल भी हो रहे हैं। इसी के अंतर्गत टीआरए टू से संबंधित फर्जीवाड़े के मामले के अंतर्गत एक संवाददाता जिन्होंने फील्ड में जाकर जानकारी प्राप्त की है और उसके आधार पर क्या कुछ उन्हें प्राप्त हुआ है, आइए आप अपनी खुली आंखों से देखिए और सुनिए।
ये बड़ी खबर हम दर्शकों को बता रहे हैं कि टीआरआई टू में भी जो है वो धांधली की जो संभावनाएं जो है वो आर्थिक अपराध इकाई ने महसूस की है और इसको देखते हुए जो इनपुट मिले हैं आर्थिक अपराध इकाई को कि गोपालगंज, सिवान और छपरा ये वो जिले हैं जहां से अभ्यर्थी जो है उन्हें आरा में लाया गया था और जिस तरह से ये सेंटर बनाया गया था हजारीबाग में, उस तरह के ही सेंटर जो है वो आरा में बनाए गए थे और वहां पे भी जो अभ्यर्थी हैं उन्हें क्वेश्चन पेपर देकर।
तो साथियों, आपने देखा कि कैसे बीपीएससी टीआरई टू के फर्जीवाड़े के प्रमाण प्राप्त हो रहे हैं। लेकिन हम कहना चाहेंगे कि विद्यालय अध्यापकों के ऊपर खतरे की घंटी तब तक नहीं मंडरा सकती है जब तक कि इसका पुख्ता सबूत प्राप्त नहीं हो जाए। ये भी बात सही है कि अगर पुख्ता सबूत मिल जाते हैं तो निश्चित रूप से सेवा में आ चुके तमाम शिक्षकों को अपनी सेवा गंवानी पड़ सकती है। इसके अंतर्गत हम आपको बता दें कि पंजाब लोक सेवा आयोग के अंतर्गत वर्ष 2005-8 के अंतर्गत पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई थी और उसके अंतर्गत भी फर्जीवाड़े सामने उजागर किए गए थे, जिसका पुख्ता सबूत भी मिल गया था और उस पुख्ता सबूत के आधार पर पंजाब उच्च न्यायालय में एक मामला चले थे और वे मामले लगभग चार वर्षों तक चले थे और उसके उपरांत पंजाब लोक सेवा आयोग के अंतर्गत बहाल एसडीएम जैसे बड़े-बड़े पदों पर बहाल तमाम पदाधिकारियों को अपनी नौकरी गंवानी पड़ी थी। तो ये बहुत बड़ा उदाहरण है, परंतु तब तक तमाम विद्यालय अध्यापक बिल्कुल ही सुरक्षित है जब तक कि इसके और भी पुख्ते सबूत और सही प्रमाण नहीं मिल जाते हैं। साथ ही ये मामला उच्च न्यायालय तक नहीं चला जाता है। तो साथियों, ये थी आज के अहम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे। इन बिंदुओं पर आप सभी का क्या कहना है आप कमेंट में अवश्य लिखेंगे। हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।